कहानी की शुरुआत में ही हम सोनिया चैंग नाम की एक मल्टी मिलीनियर बिजनेस वुमन को देखते हैं, जो कि गोवा के chaina town में एक कसिनो चलाती है। लेकिन कुछ दिनों से सोनिया के बेटे विकी गायब है, उसे किडनैप कर लिया गया है और सोनिया अपने बेटे को ढूंढने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रही है। यहाँ तक कि उसने उसके बेटे को उसके पास ले आने के लिए 25 लाख रुपए का इनाम भी रखा था। सोनिया चैंग अपने बड़े से मेंशन में अपने बेटे के साथ रहती थी और उन लोगों के साथ एक servant couple mister and Mrs Lobo भी रहते थे। सोनिया के लॉयर का नाम था मिस्टर दीक्षित। दूसरी तरफ रॉकी नाम का एक लड़का सोनिया से अक्सर मिलने के लिए आया करता था। दरअसल रॉकी एक सिंगर है और वो सोनिया के कसिनो में परफॉर्म करता था और रॉकी एक बहुत बड़ा फ्लर्ट भी है। और एक दिन सोनिया घर पे अपने लॉयर के साथ अपने व्हील को लेकर बात कर रही थी और मिस्टर और मिसेस लोबो काम कर रहे थे और रॉकी सोनिया से मिलने के लिए आता है। इसी दौरान सोनिया के घर में एक कॉल आता है और सोनिया जब कॉल रिसीव करती है तो उसे उसके बेटे के बारे में बताया जाता है और सोनिया ये बात सुनकर बहुत खुश हो जाती है और वो उस इंसान को उसके बेटे को लेकर उसके घर आ जाने के लिए कहती है। और तय होता है कि अगले दिन ही सोनिया के बेटे को लेकर वो इंसान 36 chaina town आएगा। और इस बात से सोनिया इतनी खुश थी कि उस दिन रात को वो अपने कसिनो में एक बहुत बड़ा पार्टी रखती है। इसके बाद कहानी शिफ्ट होती है राज और प्रिया नाम के दोनों अनजाने लड़का लड़की के ऊपर। दरअसल राज एक स्ट्रगलिंग एक्टर था तो दूसरी तरफ प्रिया एक लड़के से प्यार करती थी, इसीलिए वो अपना घर छोड़कर मुंबई भाग आती है। लेकिन उस लड़के से मिलने के बाद प्रिया को ये एहसास होता है कि ये लड़का उसके लिए ठीक नहीं है और वो उसे ब्रेकअप कर लेती है। लेकिन अब वो घर वापस भी नहीं जा सकते थे, इसीलिए प्रिया इस चिंता में पड़ जाती है कि वो आखिर अब क्या करेगी। इसी दौरान उसके साथ राज की मुलाकात होती है, जो कि एक मूवी में चांस पाने के लिए भटक रहा था और उन दोनों के सड़क में मुलाकात होने के बाद उन लोगों में तू तू मैं मैं हो जाती है। जो भी हो, इसके बाद राज और प्रिया दोनों ही एक छोटे से बच्चे को देखते हैं और उसे देखकर उन दोनों को ही बहुत बुरा लगता है। लेकिन इसके बाद प्रिया न्यूज़पेपर में मिसिंग पर्सन के एड में इस बच्चे की फोटो देखती है और उसे समझ में आता है कि ये बच्चा एक बहुत ही अमीर औरत का बेटा है और इस बच्चे को लौटाने में उसकी माँ 25 लाख रुपए का इनाम देगी। जो बात सुनकर प्रिया उस बच्चे को लेकर गोवा जाना चाहती थी, लेकिन इसी वक्त राज भी वहाँ पर मौजूद था और उसे भी सोनिया चैंग और विकी चैंग के बारे में पता चल जाता है। और इसके बाद तय होता है कि प्रिया और राज इस काम में पार्टनर बन जाएंगे और वो दोनों ही विकी को लेकर गोवा उसके माँ सोनिया चैंग के पास छोड़कर आएंगे और सोनिया चैंग उन्हें जो 25 लाख रुपए देंगी ये वो दोनों आधा आधा बांट लेंगे। और इसके बाद प्रिया और राज विकी को लेकर मुंबई से गोवा के लिए निकल पड़ते हैं। लेकिन उन लोगों के बीच जितना भी झगड़ा क्यों ना हो धीरे धीरे राज प्रिया को पसंद करने लगता है। और इसके बाद ये दोनों ही सोनिया चैंग को कॉल करते हैं। फिर हम देखते हैं कि जिस दिन सोनिया चैंग की कसिनो में पार्टी होती है, उस दिन कसिनो में कुछ लोग आते हैं। सबसे पहले मिस्टर नटवर अपनी वाइफ ग्रेसी को लेकर इस कसिनो में आते हैं। मिस्टर नटवर के पांच होटल था, लेकिन उन्हें जुए की इतनी बुरी लत थी कि वो Chaina Town के इसी कसिनो में जुए में हार कर अपने चारों होटल सोनिया चैंग के पास गिरवी रख चुके हैं। लेकिन इस बार भी इस कसिनो में आने के बाद उन्हें फिर से जुआ खेलने की तलब लगती है और वो अपनी वाइफ ग्रेसी के लाख मना करने के बाद भी जुआ खेलने के लिए जाते हैं और एज यूजुअल वो जुए में हार जाते हैं, जिसके वजह से उन्हें अपना पांचवा होटल भी सोनिया चैंग के पास गिरवी रखना पड़ता है, जिस बात से नटवर की वाइफ बहुत ही अपसेट हो जाती है। इसके बाद हम के के नाम के एक आदमी को देखते हैं जो कि अपनी वाइफ रूबी के साथ इस कसिनो में गेस्ट थे और रूबी के साथ रॉकी की मुलाकात होती है, जो कि रूबी के साथ फ्लर्ट करने लगता है। इसके बाद के के और नटवर की मुलाकात होती है और उन दोनों की अच्छी दोस्ती हो जाती है और फिर वो दोनों एक साथ मिलकर जुआ खेलते हैं और केके के साथ जुआ खेलते हुए ही नटवर अपना पांचवा होटल हार जाता है और फिर नटवर 36 Chaina Town में सोनिया चैंग से मिलने के लिए जाता है और अपने पांचवें होटल के पेपर सोनिया चैंग के पास गिरवी रखकर आता है। इसके बाद हम देखते हैं कि राज और प्रिया दोनों ही गोवा पहुंच के 36 Chaina Town में आते हैं और गेट के बाहर उन लोगों की मुलाकात एक शराबी के साथ होती है और उसे ऐसे घर के अंदर से आते हुए देखकर और घर के अंदर जाने के बाद सारी चीजें बिखरा पड़ा हुआ देखकर उन लोगों को शक होता है कि शायद इस घर में चोरी हुई है और फिर वो सोनिया चैंग को बुलाने लगते हैं, लेकिन बहुत ढूंढने के बाद भी घर में उन्हें कोई भी नहीं मिलता। और फिर अचानक राज और प्रिया को सोनिया चैंग की डेड बॉडी दिखती है, जो देखकर वो दोनों ही बहुत ही डर जाते हैं और फिर भागकर घर से बाहर आ जाते हैं। लेकिन घर से बाहर आने के बाद उन्हें ये याद आता है कि विकी घर के अंदर ही रह गया। इसके बाद राज विकी को लेने के लिए घर के अंदर जाता है और वो एक जगह पर किसी के बूट और दो आंखें देखता है, जो कि राज को देखकर ही छुप जाता है। इसके बाद किसी तरीके से राज और सोनिया घर के बाहर आ जाते हैं और राज पुलिस को इन्फॉर्म करता है कि सोनिया चैंग की मौत हो गई है और फोन करने के कुछ ही देर में ही 36 Chaina Town में पुलिस आ जाती है और पुलिस के आने के बाद प्रिया को ये रियलाइज होता है कि उसने अपना सूटकेस सोनिया चैंग के घर में ही छोड़ दिया है और उसी सूटकेस के अंदर उसका पासपोर्ट भी है और इसीलिए राज सोनिया चैंग के घर के अंदर घुसता है प्रिया का सूटकेस लेने के लिए और इसी दौरान उसकी मुलाकात होती है इंस्पेक्टर करण के साथ, जो कि इस घर में इन्वेस्टिगेट करने के लिए आए थे।
लेकिन यहाँ पर आकर वो लोग कुछ भी नहीं देखते और राज उन लोगों को कहता है कि उसी ने कॉल किया था क्योंकि उसने इस घर के अंदर सोनिया चैंग की डेड बॉडी देखी थी और जहाँ पर उसने वो डेड बॉडी देखी थी वहाँ पर वो लोग जाते हैं लेकिन वहाँ पर कुछ भी नहीं था और पूरा घर छानबीन करने के बाद भी उन लोगों को कुछ भी नहीं मिलता और इस बात से राज बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाता है। लेकिन दूसरी तरफ करण को राज पर शक होता है और वो उसे अरेस्ट करके लेकर जाते हैं। दूसरी तरफ प्रिया विकी के साथ घर के बाहर ही मौजूद थी, लेकिन राज प्रिया का नाम नहीं लेता और प्रिया विकी के साथ बाहर से चली जाती है। लेकिन राज के ऐसे अरेस्ट हो जाने से प्रिया को बहुत बुरा लगता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पुलिस के घर के अंदर आने से पहले ही किसी ने प्रिया के सूटकेस का सारा सामान बाहर निकालकर सोनिया चैंग की डेड बॉडी को उस सूटकेस के अंदर रख दिया था और फिर उस सूटकेस को ले जाकर घर के बाहर एक जगह पर रख दिया था। और के के तब इस घर के आसपास ही मौजूद था और वो इस सूटकेस को देखता है और उसे लगता है कि शायद इस सूटकेस के अंदर बहुत सारे पैसे होंगे, इसीलिए वो ये सूटकेस अपने साथ अपने होटल रूम में लेकर जाता है। और के के और उसकी वाइफ रूबी को इस बात की बहुत खुशी होती है कि उनके पास अब बहुत सारे पैसे आ गए हैं। लेकिन वो लोग जब सूटकेस खोलते हैं तो उसमें एक डेड बॉडी देखते हैं, जो देखकर वो लोग बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं। लेकिन वो किसी को इन्फॉर्म भी नहीं कर सकते क्योंकि सब उन्हीं पर ही शक करेंगे, इसीलिए वो लोग इस सूटकेस को खुद ही गायब करने के बारे में सोचते हैं। दूसरी तरफ प्रिया विकी को ले जाकर एक चर्च के बाहर छोड़ देती है और जब प्रिया विकी को लेकर चर्च के पास आई थी तब रॉकी उसे देख लेता है और वो पुलिस को इन्फॉर्म करता है। इसके बाद प्रिया राज को जेल से छुड़ाने के लिए जाती है, लेकिन पुलिस प्रिया को भी अरेस्ट कर लेते हैं और राज और प्रिया दोनों जेल में रह रहे थे। इसी दौरान वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। दूसरी तरफ केके और रूबी सोनिया चैंग की डेड बॉडी रखा हुआ उसी सूटकेस को डिस्पोज करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये बात पुलिस की नज़र में आ जाती है और पुलिस उन लोगों को अरेस्ट कर लेती है। और बहुत पूछताछ करने के बाद केके पुलिस को ये सच कहता है कि नटवर उस रात को सोनिया चैंग के घर में गया था और इसके बाद करण नटवर से मिलने के लिए जाता है, लेकिन नटवर झूठ कहता है और वो कहता है कि उस रात को वो अपनी वाइफ ग्रेसी के साथ अपने होटल रूम में ही था और करण फिलहाल वहां से चला जाता है। इसके बाद जब नटवर अपनी वाइफ ग्रेसी से बात करता है तो उसे पता चलता है कि उस रात उन लोगों के होटल रूम में ग्रेसी रॉकी के साथ थी, जो बात जानकर नटवर बहुत ही हैरान होता है। लेकिन फिलहाल अपनी जान बचाने के लिए वो ग्रेसी को कहता है कि पुलिस के सामने ग्रेसी ये झूठ बोल दे कि उस रात नटवर उसी के साथ था। लेकिन इसके बाद जब करण ग्रेसी से मिलने के लिए आता है तो ग्रेसी ये कहती है कि नटवर और वो उस दिन रात को अपने होटल रूम में ही थे, लेकिन करण कहता है कि इसी होटल के एक स्टाफ ने ग्रेसी के रूम के खिड़की से रॉकी को उतरते हुए देखा था, लेकिन नटवर कहता है कि वो रॉकी नहीं बल्कि वो खुद था। और ये बात साबित करने के लिए वो खुद ही अपने रूम के खिड़की से बाहर निकलता है और पाइपलाइन से चढ़ते हुए दूसरी तरफ एक कमरे के खिड़की के अंदर घुस जाता है और करण भी उसके पीछे पीछे उसी कमरे में आता है और फिर ये पता चलता है कि दरअसल ये सोनिया चैंग का कमरा है, जो बात जानकर नटवर बहुत ही हैरान होता है और करण को ये शक होता है कि शायद नटवर ने ही सोनिया चैंग का मर्डर किया है, जिसके वजह से वो नटवर को अरेस्ट कर लेता है। जिसके बाद नटवर करण को ये सच कह देता है कि रॉकी उस दिन उसके रूम में था। इसके बाद करण रॉकी को पूछताछ के लिए बुलाता है और उस वक्त राज भी पुलिस स्टेशन में ही मौजूद था और वो रॉकी के जूते और उसके आंखें देखकर उसे पहचान जाता है और वो कहता है कि उसी रात उसने सोनिया चैंग के घर पर यही जूते और यही दो आंखें देखे थे। और इसके बाद रॉकी कहता है कि उस रात को वो ग्रेसी के रूम से पाइपलाइन चढ़कर सोनिया के कमरे में आया था और उसे लगा था कि नटवर ग्रेसी के रूम में आ रहा है। इसके बाद जब वो सोनिया के रूम में जाता है तो वहाँ पर सारी चीज़ें बिखरी पड़ी हुई थी और वो सोनिया के घर होकर बाहर निकलना चाहता था। और इसी दौरान राज और प्रिया भी घर के अंदर आ जाते हैं और रॉकी कहता है कि जब वो घर के अंदर पहुंचा उससे पहले ही सोनिया चैंग का मर्डर हो गया था। और जब राज वापस से विकी को लेने के लिए घर के अंदर आया तब उसने रॉकी की आंखें और उसके जूते देखे थे। और ये सारी बातें सुनकर करण बहुत गुस्सा हो जाता है और उसे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर कौन सच कह रहा है और कौन झूठ। फिर करण सबको ये कहता है कि खूनी खुद को बहुत चालाक समझता है, लेकिन वो इतना भी चालाक नहीं है, क्योंकि उसने घर के अंदर एक सबूत छोड़ा है और पुलिस आज रात को फिर से उस घर की तलाशी लेगी और उस सबूत को कलेक्ट करेगी। इसके बाद देखा जाता है कि करण उसी रात को 36 chaina town के अंदर जाता है और फिर वहाँ पर वो एक औरत को देखता है जो कि वहाँ पर कुछ लेने के लिए आई थी और फिर करण उस औरत को पकड़ लेता है। दूसरी तरफ एक आदमी करण पर हमला करता है, लेकिन राज वहाँ पर आकर करण की जान बचा लेता है। इसके बाद सब फिर से पुलिस स्टेशन पहुँचते हैं और करण सोनिया के वकील मिस्टर दीक्षित को भी वहाँ पर बुलाते हैं और मिस्टर दीक्षित कहते हैं कि सोनिया चैंग अपना विल बदलना चाहती थी और ये बात और सारे लोगों ने जो कुछ भी कहा था वो सारी बातें मिलाकर करण ये समझ जाता है कि आखिर खूनी कौन है और इसके बाद वो सबको एक एक करके सारी बातें समझाने लगता है। और इसके बाद ये सामने आता है कि उस दिन ग्रेसी ही छुपकर chaina town गई थी जब करण ने उसे पकड़ लिया था। और ग्रेसी कहती है कि जिस रात को सोनिया चैंग का मर्डर हुआ था उस रात को नटवर अपना पांचवा होटल हार गया था और वो अपने उस होटल के डॉक्यूमेंट्स सोनिया चैंग के पास गिरवी रख कर आया था। और इस बात से ग्रेसी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा थी। उसे लगा था कि सोनिया चैंग के इस कसिनो की वजह से ही वो लोग बर्बाद हो रहे हैं, इसीलिए वो गुस्से में सोनिया चैंग से मिलने के लिए गई थी। लेकिन वहाँ पर जाकर वो देखती है कि सारी चीज़ें बिखरे पड़े हुए थे और बहुत सारे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स भी थे और उस डॉक्यूमेंट्स में उनके पांचवें होटल का कागज़ भी था। और ग्रेसी उस कागज़ को देखती है और उसे उठाकर वहाँ से चली जाती है, लेकिन जाने से पहले उसके बैग का एक टुकड़ा वहाँ पर कहीं गिर जाता है। और जिस दिन करण ने ये कहा था कि खूनी ने कोई सबूत वहाँ पर छोड़कर आया है, तो ग्रेसी काफ़ी डर जाती है और उसे लगता है कि अगर वो टुकड़ा पुलिस को मिल गया तो सब उसे ही खूनी समझेंगे, इसीलिए वो उस टुकड़े को लेने के लिए ही उस दिन वहाँ पर गई थी। इसके बाद करण सबके सामने उसी आदमी को लेकर आता है जिसने कि करण पर जानलेवा हमला किया था और ये आदमी कोई और नहीं बल्कि वही शराबी है। और करण कहता है कि ये शराबी ही विकी का किडनैपर है और करण कहता है कि जो असल खूनी है उसने ही इस आदमी को विकी को किडनैप करने का काम सौंपा था, लेकिन विकी एक लापरवाह शराबी होने की वजह से उसने विकी को मुंबई में घुमा दिया था। और इसके बाद राज और प्रिया को विकी मिला था और उन्होंने सोनिया चैंग को कॉल करके ये इन्फॉर्मेशन भी दिया था और ये सारी बातें किलर के प्लानिंग के अकॉर्डिंग नहीं हो रहा था और इसी की वजह से उस किलर ने सोनिया चैंग को मारने का प्लान बनाया और उस किलर ने फुल प्रूफ प्लान बनाकर सोनिया चैंग का मर्डर किया और घर के सारी चीज़ों को बिखरा कर और सारी ज्वेलरी और पैसे गायब करके ये दिखाने की कोशिश किया कि घर में रॉबरी हुई थी और इसी के चलते हुए सोनिया चैंग की मौत हुई है। और करण सबके सामने ये कहता है कि असल में मिस्टर एंड मिसेस लोबो ही सोनिया चैंग के मर्डरर्स है। दरअसल जिस रात को सोनिया चैंग का मर्डर हुआ था, मिस्टर एंड मिसेस लोबो ने कहा था कि उस दिन वो लोग अपने गांव गए हुए थे, लेकिन करण ने रेलवे से ये इन्फॉर्मेशन निकाला है कि जिस ट्रेन से वो दोनों गांव जाने वाले थे वो ट्रेन तो कैंसिल हो गया था और इसके बाद उसे उन लोगों पर शक होता है। दरअसल सोनिया चैंग के विल में था कि उसके मरने के बाद उसके बेटे विकी के करीब जो लोग होंगे उन्हें ही उसकी पूरी प्रॉपर्टी मिलेगी और सोनिया चैंग के बाद विकी की ख्याल मिस्टर एंड मिसेस लोबो ही रखने वाले थे, इसीलिए सारी प्रॉपर्टी उन्हें ही मिलने वाली थी। लेकिन एक दिन सोनिया चैंग को इन दोनों की बुरी नीयत के बारे में पता चलता है और इसीलिए वो अपना विल बदलना चाहती है, जिस बात से मिस्टर एंड मिसेस लोबो बहुत ही डर जाते हैं और इसीलिए वो लोग सोनिया चैंग को मार डालते हैं जिससे कि वो अपना विल चेंज ना कर सके। और इसके बाद मिस्टर एंड मिसेस लोबो को अरेस्ट कर लिया जाता है और आखिर में ये देखा जाता है कि ये सभी मिलकर एक साथ डिनर कर रहे थे और ये देखा जाता है कि विकी की कस्टडी राज और प्रिया को मिल गई थी और वहाँ पर मौजूद सभी बहुत ही खुश थे। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही ख़त्म हो जाती है।